नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल क्लास में। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं पाइप और टंकी, मतलब पाइप एंड सिस्टम का बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट, जिसमें हम दोस्तों पढ़ेंगे कि जब पाइप को बारी-बारी से एक-एक घंटे बाद या एक-एक मिनट के बाद ओपन किया जाता है, खोला जाता है, तो टंकी कितने समय में भर जाती है। ये दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है। प्लस आपने इसके काफ़ी वीडियो देखे होंगे यूट्यूब पर, लेकिन आज आपको इस वीडियो में ऐसा कॉन्सेप्ट मिलने वाला है जिसके जरिए दोस्तों आपका कोई भी क्वेश्चन हो, चाहे तीन पाइप आ जाए, चाहे दो आ जाए, चाहे चार पाइप आ जाए, दो खाली कर रहे हो, दो भर रहे हो, तीन भर रहे हो, एक खाली कर रहा हो, ठीक है, या दो भर रहे हैं एक खाली कर रहा है, कोई भी कॉन्सेप्ट आपसे पूछ ले, आप चुटकियों में उसको दोस्तों सॉल्व कर पाओगे। तो बहुत ही बेहतरीन मैं यहाँ पे पैटर्न बताने वाला हूँ, इसलिए दोस्तों वीडियो को स्किप मत करना, बहुत ज़्यादा आपको इंटरेस्ट आएगा, इतनी नॉलेज मिलने वाली है इस पार्ट की जितनी आपको किसी भी चैनल पर नहीं मिलेगी। ठीक है दोस्तों, ये थोड़ा सा हम समझ लेते हैं क्या। देखिए दोस्तों ध्यान से देखते हैं कि भाई मैंने कहा कि एक पाइप ए है और एक पाइप है मेरे भाई बी, ठीक है, ये है दस घंटे में भर सकता है, ये बीस घंटे में खाली कर सकता है। ठीक है, अगर दोनों भरते तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, इसका टाइम दस भी हो सकता था, इसका टाइम पाँच भी हो सकता था, लेकिन खाली करने वाले का जो टाइम होगा वो हमेशा ज़्यादा होगा, तभी जाके आपकी टंकी भर सकती है। क्यों होगा ऐसा समझ लेते हैं। सपोज कीजिए दोस्तों मैंने एक यहाँ पे बोतल बनाई हुई है, इस बोतल के जरिए हम समझेंगे कि इस बोतल में एक छेद हो गया छोटा सा, ठीक है। अब भाई ये छेद जो है सपोज कीजिए बीस घंटे में खाली कर सकता है और जो नल है वो दस घंटे में इसको भर सकता है। ठीक है, अब ध्यान से समझना कि जब खाली ज़्यादा टाइम में होगा, सपोज कि यहाँ टाइम ना होता, अब बिना टाइम के समझ लीजिए कि यहाँ बोतल में छोटा सा छेद हो जाता है, हम बोतल को भरते हैं, नल के नीचे हमने लगा दिया तो हमको पता चला कि भाई यहाँ तक बोतल भर जाएगी, उसके बाद उसमें से पानी टपकता रहेगा, बाद में वो बोतल काफ़ी टाइम बाद खाली हो जाएगी, मतलब काफ़ी टाइम में खाली होगी। इसका मतलब जो है, जो खाली करने वाला होगा उसको क्या दिया जाएगा, ज़्यादा टाइम दिया जाएगा, जब जाके वो खाली कर पाएगा। लेकिन दोस्तों कभी ऐसा हो गया कि आप देखिए ये भर रहा है दस घंटे में, ये खाली कर रहा है पाँच घंटे में, तो ये दस घंटे में भरेगा तो तब तब ये पहले उसको खाली कर देगा, तो टंकी होगी या बोतल होगी, कोई भी आपका टैंक होगा वो भर नहीं पाएगा। इसलिए हमेशा याद रखना कि जो खाली करने वाला होता है उसके लिए टाइम ज़्यादा दिया जाता है। तो ये कॉन्सेप्ट है जो आपको बारीकी से यहाँ ध्यान रखना है और इसी के अकॉर्डिंग क्वेश्चन को हमें समझना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पे पहला क्वेश्चन पढ़ूंगा और उसके जरिए हम धीरे-धीरे नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन पे जाएंगे और काफ़ी डीपली हम इसको समझने वाले हैं। मैं आपको यहाँ पे पांच क्वेश्चन कराने वाला हूँ, पांचों के थोड़ा-थोड़ा सा चेंज होगा, कहीं पर खाली करने वाले होंगे, कहीं पर भरने वाले होंगे। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करना, पूरा देखिएगा, आपका बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट यहाँ क्लियर होने वाला है, प्लस मज़ा भी आएगा आपको करने में। ठीक है दोस्तों, तो मैं इसको रफ कर देता हूँ, फिर आपको पहला क्वेश्चन यहाँ पे पढ़ के बताता हूँ। और प्लस दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब मैं क्वेश्चन पढ़ूंगा तो आपको स्क्रीन पर वो हिंदी और इंग्लिश बोथ लैंग्वेज में दिखाई देंगे, प्लस आपको साथ में ऑप्शन भी दिखाई देने वाले हैं। तो ध्यान से इसको समझते बहुत ही अच्छा कॉन्सेप्ट, ठीक है। देखिए दो पाइप किसी टंकी को अलग-अलग 20 मिनट एवं 25 मिनट में भर सकते हैं। यदि दोनों को बारी-बारी से एक-एक मिनट के लिए खोला जाए तो टंकी कितने समय में भर जाएगी? ध्यान से देखिएगा, बड़े ध्यान से समझिएगा, ठीक है, कि भाई दो पाइप हैं, एक है भाई ए और एक है भाई मेरी बी, ठीक है। ध्यान से आपको समझना है, एक भर सकता है 20 मिनट में और दूसरा भर सकता है 25 मिनट में। एक भर सकता है मेरे भाई 20 मिनट में और एक भर सकता है 25 मिनट में, मतलब दोनों क्या है यहाँ पे भर सकते हैं। अभी कोई खाली नहीं कर रहा है, खाली करने, सॉरी मार्कर गिर गया, अभी कोई खाली नहीं कर रहा है, अभी यहाँ फिलहाल में भर रहे हैं। जब खाली करेगा तब मैं आपको बता दूं किस तरीके से आपको सोचना है, ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, एलसीएम निकालना है। एलसीएम को क्यों निकालना है? क्योंकि हमको देखना है एलसीएम निकाल के कि उसमें टोटल पानी कितना आ सकता है, कितनी उस टंकी की क्षमता है, ठीक है। यहाँ से हमने एलसीएम लिया और हमने जब एलसीएम लिया तो हमको पता चला भैया एलसीएम तो आएगा कितना, यहाँ पे 100 आएगा, कितना आएगा, 100 आएगा, ठीक है। इसका डिवाइड दिया हमने, हमको पता चला जब हमने इसका डिवाइड दिया तो यहाँ पे डिवाइड गया भाई 5 बार, 5 टाइम, यहाँ पे गया 4 टाइम, ठीक है। अब देखिए इसका मतलब है कि पानी जो है उस टंकी में 100 लीटर आ सकता है। यहाँ होती है एफिशिएंसी, ये होती है क्षमता कि पानी कितना आ सकता है, ये होती है एफिशिएंसी, मतलब एक मिनट में पाइप जो ए है वो कितना पानी भर सकता है, ये एक मिनट में कितना पानी भर सकता है। <coughs> अब देखिए यहाँ अगर यहाँ पे घंटे होते, 20 घंटे में भर सकता है ये 25, तो इसका मतलब एक घंटे में ये 5 भर सकता था और ये एक घंटे में 4 भर सकता था। लेकिन यहाँ पे दिया है मिनट मिनट, तो हम उसी के अकॉर्डिंग सोचेंगे कि ये एक मिनट में 5 भर सकता है और ये एक मिनट में 4 भर सकता है, ठीक है दोस्तों। यहाँ से थोड़ा सा हम वीडियो क्वालिटी अपना चेक कर लेते हैं, क्लियर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। उसके बाद दोस्तों हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और आपको थोड़ा सा डीपली और समझाने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। अब देखिए ध्यान से, यहाँ पे आपको क्या करना है, एक यहाँ पे कॉन्सेप्ट समझना है। देखिए ये एक मिनट में पाइप जो ए है, ए जो पाइप है वो मेरे भाई एक मिनट में कितना पानी भर सकता है, 5 भर सकता है, 5 लीटर भर सकता है, ठीक है। बी जो पाइप है वो एक मिनट में कितना पानी भर सकता है, ध्यान से देखिए, 4 भर सकता है, ठीक है। अब दोनों को हमें एक साथ भरवाना है, कैसे भरवाएंगे, ध्यान से देखना, ध्यान से, ठीक है। देखिए एक मिनट ये चला, इसने भर दिया 5 लीटर, एक मिनट ये चला, इसने भर दिया 4 लीटर। अब देखिए ध्यान से, एक लाइन के जरिए हम इसको समझ लेते हैं।
A B A B A B क्यों लिखा है मैंने ए बी? देखिए पहले एक मिनट के लिए इसको चलाया गया, फिर एक मिनट बाद बी को चलाया गया, फिर दोबारा से ए का नंबर आ जाएगा एक मिनट के लिए ए, ए चलाया जाएगा, फिर बी का नंबर आ जाएगा, बी चलाया जाएगा। इस तरीके से ये क्रम बाय चलते यहाँ पे रहेंगे। इसका मतलब हमसे यहाँ से एक बात क्लियर हो गई कि एक मिनट में इसने इतना भरा और इसने एक मिनट में इतना भरा, मतलब दो मिनट में जो पानी भरा जाएगा वो भरा जाएगा मेरे भाई नौ लीटर। ठीक है, कितना भरा जाएगा? नौ लीटर भरा जाएगा। अब हमको क्या करना है, इसको मैं रफ कर देता हूँ यहाँ से। हमको क्या करना है, हमको भरना कितना है, सौ लीटर। ठीक है, तो आपको क्या करना है, नौ का जो डिवाइड है इसमें देना है हंड्रेड में, और आप जानते हो डिवाइड हम ऐसे देते हैं, कैसे देते हैं, ऐसे देते हैं। ठीक है, नौ एक कम नौ मेरे भाई, ठीक है, कितना बचेगा, एक बचेगा। फिर नौ एक कम नौ, यहाँ जीरो आ जाएगा, यहाँ से नौ एक कम नौ, फिर यहाँ पे एक बचेगा। ठीक है, अब देखिए ध्यान से, कितनी बार डिवाइड गया, ग्यारह, जितनी बार डिवाइड गया उसका यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देंगे, ग्यारह नुम्मा निन्यानवे, ग्यारह का इसमें मल्टीप्लाई करेंगे, ग्यारह दूना बाईस, मतलब इससे कंफर्म हो गया कि भाई बाईस मिनट में निन्यानवे लीटर पानी भर जाएगा। अब आप गिनोगे तो नहीं, दो मिनट में, चार मिनट में, इसलिए इसका डिवाइड यहाँ पे दिया जाता है, पता चल जाए कि कितना पानी भर जाएगा। बाईस मिनट में निन्यानवे भर जाएगा। ठीक है, अब एक एक करके भर रहे थे, अब क्या होगा उसके बाद ध्यान से देखिएगा कि बाईस मिनट तो हो गए हमारे, बाईस में कितना भर गया मेरे भाई, निन्यानवे, <coughs> सॉरी कितना भरना था, सौ, सौ में से भर गया निन्यानवे, बचा कितना, एक बचा, एक बचा। अब नंबर किसका आएगा, एक का। यहाँ तक तो काम खत्म हो गया था हमारा, हमने दोनों को साथ लिया है ना, तो यहाँ तक काम खत्म हो गया। अब जो बचा है कितना बचा है, एक, एक बचा है, उसको कौन भरेगा, ए भरेगा। ए एक मिनट में कितना भर सकता था, पाँच, तो पाँच यहाँ डिवाइड दे देंगे, आपका दोस्तों आंसर आसानी से आ जाएगा। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, प्लस जब पाइप खाली करने वाला आ जाएगा थोड़ा क्रिटिकल हो जाएगा, उसको आपको बारीकी से समझना है। तो दोस्तों क्वेश्चन आपका कंप्लीट हो चुका है, ऑप्शन आप चेक कर लीजिएगा, ऑप्शन आपको स्क्रीन पर यहाँ दिखाई दे रहे होंगे। तो आंसर आ गया बाईस सही एक बट्टा दो। प्लस आपसे कहूँगा स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, क्योंकि आगे अगर आप घर पे प्रैक्टिस करते हैं या नोट्स बनाते हैं तो आपको आसानी हो जाएगी समझने में। ठीक है दोस्तों, बहुत ही बारीकी से मैं आपको यहाँ समझा रहा हूँ, अभी आपको और इंटरेस्ट आएगा, जिसमें गलतियाँ बच्चों से हो जाती है, किस क्वेश्चन का ज़्यादातर बच्चे आंसर गलत लगा देते हैं, वो भी क्वेश्चन आपको मैं बताने वाला हूँ। ठीक है, देखिए ध्यान से।
आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं जिसमें तीन पाइप होंगे और तीनों भरने वाले होंगे। पहले तीन वाला कॉन्सेप्ट और समझ लेते हैं, उसके बाद हम चलेंगे जब कोई पाइप खाली करता है। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और आपको हमारा पढ़ाना अगर पसंद आ रहा है तो हमारे चैनल से जुड़ने के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। क्वेश्चन है आपका कि तीन पाइप किसी टंकी को अलग-अलग 10 घंटे, 12 घंटे और 15 मिनट में भर सकते हैं। सॉरी 10 घंटे नहीं है, 10 मिनट, 12 मिनट और 15 मिनट या घंटे कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 10 मिनट, 12 मिनट या 15 मिनट में भर सकते हैं। यदि तीनों पाइपों को बारी-बारी से एक-एक मिनट के लिए खोल दिया जाए तो टंकी कितने समय में भर जाएगी? ठीक है, देखिए यहाँ पे तीन पाइप दिए हुए, तो कंफ्यूजन आपके दिमाग में कहीं नहीं होनी चाहिए कि तीन पाइप है भैया, ए दूसरा है बी और तीसरा है मेरे भाई सी। ठीक है, ये तो भर सकता है मेरे भाई दस मिनट में, ये भर सकता है बारह मिनट में, ये भर सकता है पंद्रह मिनट में, और तीनों क्या है भाई भर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, भर रहे हैं। ठीक है, अब हम देखेंगे ये कितना पानी भर सकते हैं। तो हमने यहाँ से एलसीएम लिया कि भैया एलसीएम आ गया साठ, साठ ये भर सकते हैं। अब देखेंगे ए जो है एक मिनट में कितना भर सकता था, तो दस का डिवाइड देंगे एक मिनट में छः भर सकता था। बारह का डिवाइड दिया, इसका मतलब ये कितना भर सकता था, पाँच भर सकता था। पंद्रह का डिवाइड दिया, ये कितना भर सकता था मेरे भाई, चार भर सकता था। <coughs> तीनों को बारी बारी से खोल दिया गया, मतलब हमको पता चला एक ए, एक बी और एक सी। ठीक है, यहां से हमने देखा कि भाई ये तो एक मिनट में कितना भर सकता था, छः लीटर। ठीक है, ये लीटर में मान लीजिए, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं चाहिए, लीटर में पदार्थ जो है द्रव्य वो लीटर में होते हैं, इस वजह से द्रव्य नहीं बोला द्रव्य बोला है, दोनों में अंतर होता है। ठीक है, यहाँ से एक मिनट में ये कितना भर सकता है मेरे भाई, पाँच। ये एक मिनट में कितना भर सकता है मेरे भाई, चार। मतलब यहाँ से हमने देखा तो ये तीन मिनट में कितना पानी भर सकते हैं, छः और पाँच ग्यारह और चार पंद्रह भर सकते हैं। ठीक है, अब हमको देना यहाँ पर डिवाइड, हमने दिया मेरे भाई डिवाइड कितने में, साठ में हम देंगे डिवाइड किसका, पंद्रह का। और पंद्रह का जब हमने डिवाइड दिया तो गया भैया पूरा पूरा चला गया, कितना आ गया, चार। कितनी बार गया, चार बार। तो चार का भैया हमने इसमें गुणा कर दिया तो कितने हो गए मेरे भाई, बारह मिनट। ठीक है, चार का इसमें गुणा कर दिया तो मेरे भाई हो गए साठ लीटर। इसका मतलब बारह मिनट में साठ लीटर पानी भर जाएगा और आपको साठ लीटर ही भरना होगा। तो आपका आंसर आ जाएगा मेरे भाई यहाँ से यहाँ तक बारह मिनट, जो कि ऑप्शन नंबर आपका बिल्कुल ए सही है।
ठीक है, तो दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इनको आप बारीकी से समझ लीजिएगा, प्लस स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आपका फुल कॉन्सेप्ट इसमें क्लियर होने वाला है। ठीक है, अब देखते हैं सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जिसमें बच्चों को कन्फ्यूजन आती है और जहां बच्चे दोस्तों आंसर गलत करके आ जाते हैं। ठीक है, तो बड़े ध्यान से समझिएगा दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि इसमें एक पाइप भरता है और दूसरा खाली करता है। ठीक है, ऑप्शन आप साथ ही साथ चेक कर लीजिएगा, ऑप्शन मैंने यहाँ पे स्क्रीन पर लिखे हुए हैं, आपको दिखाई दे रहे होंगे, आप ऑप्शन यहाँ चेक कर सकते हैं। ठीक है, देखिए ध्यान से, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक नल किसी हौज को 10 मिनट में भरता है जबकि दूसरा नल उसे 12 मिनट में खाली करता है। यदि खाली हौज दोनों नलों को बारी-बारी से एक-एक मिनट के लिए खोला जाए तो हौज कितने मिनट में भर जाएगा? ध्यान से देखिएगा, बहुत आपको इंटरेस्ट आएगा इसमें। देखिए इसमें भी दे रखे हैं भाई एक ए और एक बी। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट बारीकी से आपको समझना है। ठीक है, पहला जो है 10 मिनट में भर सकता है, दूसरा 12 मिनट में खाली कर सकता है। ये क्या कर सकता है, भर रहा है 10 मिनट में, ठीक है, और ये 12 मिनट में खाली कर रहा है। अब यहाँ भरने वाला और खाली करने वाला आ गया। ठीक है, पहले हम यहाँ से कैपेसिटी निकालेंगे, पानी कितना आ सकता है। तो हमने जब डिवाइड यहाँ एलसीएम लिया तो हमारा एलसीएम आ गया मेरे भाई 60। 10 का डिवाइड दिया तो एक कितना बढ़ सकता है एक मिनट में, वो हमको निकल आएगा यहाँ पे। ठीक है, कितना 6। ये एक मिनट में कितना खाली कर सकता है मेरे भाई, 5। अब ध्यान से बारीकी से समझना है आपको, जो कॉन्सेप्ट आपको मैं यहाँ पे समझाने वाला हूँ। ठीक है, देखिए ध्यान से, एक छोटी सी मैं आपको यहाँ पे एक लाइन बता के एक समझा देता हूँ जिससे आपको क्लियर हो जाए कि हमको किस तरीके से सोचना है। A B C D, sorry A B A B A B, ठीक है, ए बी सी डी याद आ गई मुझे, इसलिए मैंने ए बी सी डी लिख दी। देखिए यहाँ से ए भर रहा है, दूसरे मिनट भी खाली कर देगा, कुछ हिस्सा, कुछ हिस्सा रह जाएगा भरा हुआ, ये भर देगा, फिर दोबारा से फिर कुछ हिस्सा ये खाली कर देगा, फिर ये भर देगा, ये खाली कर देगा, फिर दोबारा से ए का नंबर आ जाएगा, उस जगह जाके टंकी भर जाएगी, फिर खाली करने वाले की ज़रूरत नहीं है। और आपसे यही पूछा गया है कि कितने समय में टंकी भर जाएगी। ये कॉन्सेप्ट आपको यहाँ ध्यान रखना। अब देखिए ध्यान से, यहाँ पे एक तो ए है मेरे भाई और एक है बी। ठीक है, यहाँ सबसे ज़्यादा गलतियाँ बच्चे क्या करते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा। देखिए ये जो है एक मिनट में कितना भर सकता है मेरे भाई, छः लीटर। ये एक मिनट में कितना खाली कर सकता है, पाँच।
ठीक है, मतलब यहाँ से अगर देखा जाए तो दो मिनट में केवल पानी कितना भरा जाएगा, ग्यारह मत कर देना, ये भर सकता है छः और ये खाली कर देता है, मतलब इसने छः भर दिया, पाँच खाली कर दिया, इसका मतलब भरा कितना गया, एक भरा गया। तो यहाँ से अंतर देख लीजिए कितना भरा जाएगा, एक लीटर भरा जाएगा। ठीक है, उसके बाद इसने छः भर दिया, फिर इसने फिर पाँच खाली कर दिया, एक यहाँ भरा जाएगा। ये ध्यान रखना है कि दो मिनट में एक लीटर भरा जा रहा है। पहली गलती तो स्टूडेंट यहाँ कर देते हैं। दूसरी, इसको मैं रफ कर देता हूँ यहाँ पे क्योंकि मुझे क्वेश्चन को बारीकी से आपको समझाना है। देखिए ध्यान से, दूसरी गलती क्या करते हैं कि यहाँ से डायरेक्टली डिवाइड दे देते हैं साठ में, साठ में डायरेक्टली डिवाइड दे देते हैं एक का, तो गया कितनी बार भाई, साठ बार, और यहाँ साठ बार डिवाइड जाता है, साठ का कर देते हैं इसमें मल्टीप्लाई, एक सौ बीस मिनट में टंकी भर जाएगी। ये आंसर आप लोग बताते हो। बहुत ही बारीकी से समझा रहा हूँ, ध्यान से समझना। यही आके गड़बड़ यहाँ हो जाती है। ठीक है, क्यों हो जाती है कि भर जाएगी टंकी पहले ही, फिर खाली करने वाले की जरूरत ही क्या है। मैंने आपको लाइन से समझाया था ना कि भाई ए पर ही आके टंकी भरेगी, बी तो खाली कर रहा ही है। तो ऐसी गलती मत करना, और आपको ऑप्शन में मिल भी जाएगा कि 120 मिनट आंसर, इससे आप सोचेंगे कि भाई हमने तो सही निकाल दिया। अब आपको क्या करना है, ये पॉइंट आपको समझना है यहाँ पे ध्यान से। देखिए ए भर रहा था कितना, छः एक मिनट में, तो आपको क्या करना है, यहाँ से छः माइनस कर लेना है। छः माइनस कर लिया तो हमको पता चला यहाँ बचा कितना, चौवन। ठीक है, मतलब चौवन लीटर जो भरा जाएगा। ठीक है, अब देखिए एक लीटर भर रहा था दो मिनट में, तो चौवन लीटर भरा जाएगा 108 मिनट में मेरे भाई। ध्यान से समझना कि चौवन लीटर भरा जा रहा है कितने में, 108 मिनट में, क्योंकि एक लीटर भरा जा रहा था दो मिनट में, डबल हो गया ना, इसका डबल ही है तो इसका डबल ही है। आपको क्या करना है, जो भरने वाला है उसको यहां से माइनस करके पहले देख लेना। ध्यान से समझना इस बात को, देखिए ध्यान से। अब क्या हुआ मेरे भाई, ध्यान से, अब बचा कितना, चौवन तो भर गया, बचा कितना, छह। अब नंबर किसका आएगा, ए का भरने का, क्योंकि भर भाई ये क्या करेगा, भरेगा। तो अब नंबर आ गया आपका कौन सा, एक मिनट और आ जाएगा। अब एक मिनट में ये कितना भर देगा, छः और भर देगा। इसका मतलब टंकी भर गई पूरी साठ, और साठ ही क्या करनी थी आपको दोस्तों, भरनी थी। ये हो गया दोस्तों 109 मिनट, जो कि आपका सही आंसर होगा। इसलिए ऑप्शन आपको 120 मिनट ए दिया है, उसको टिक मत कर देना गलती से, क्योंकि वो आंसर आपका गलत होगा। ये आपको थोड़ा सा बारीकी से समझना है। ठीक है, एक बार वीडियो और रिपीट कर लीजिएगा, नहीं तो अभी आगे आपको इसी टाइप का एक और क्वेश्चन मैं आपको बताने वाला हूँ, उससे और क्लियर हो जाएगा कि ऐसा किस तरीके से हो रहा है। <coughs> सॉरी, यहाँ से इसको रफ कर देता हूँ। एक क्वेश्चन और ऐसा ही करते हैं जिसमें एक भरेगा और दूसरा खाली करेगा, ठीक है। तो ये बारीकी सा कॉन्सेप्ट था जो आपको समझना है, ठीक है। देखिए, और लास्ट वाला जो क्वेश्चन मैं आपको कराऊंगा ना, उसमें दो पाइप भरेंगे खाली करेंगे। ये क्वेश्चन आपने बुक में नहीं देखा होगा, लेकिन मैंने बनाया हुआ है क्वेश्चन जिससे आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, ठीक है। उसका आंसर मैं बता रहा हूँ 99% स्टूडेंट गलत लगा के आएंगे, लेकिन आपने मेरा ये वीडियो देखा है, ठीक है, तो आप उसको सही करोगे, ठीक है। देखिए ध्यान से, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, एक पाइप किसी हौज को छः घंटे में भर सकता है तथा दूसरा पाइप उसे पंद्रह घंटे में खाली कर सकता है। यहाँ मिनट था, यहाँ घंटा, कोई प्रॉब्लम नहीं। यदि दोनों पाइपों को बारी बारी से एक एक घंटे बाद खोला जाए तो टंकी कितने समय में भर जाएगी, ठीक है। एक पाइप ए है भाई और एक है पाइप बी, ठीक है। ये भर सकता है और ये खाली कर सकता है। ध्यान से समझना मेरे भाई, ये भर सकता है छः घंटे में और ये खाली कर सकता है पंद्रह घंटे में। पहले हम देखेंगे कितना पानी ये भर सकते हैं। तो हमने यहाँ से एलसीएम लिया, एलसीएम आ गया मेरे भाई तीस, ठीक है, तीस आ गया। हमने यहाँ से डिवाइड दिया और पता लगा कि भैया एक घंटे में ये भर सकता है पाँच और ये एक घंटे में खाली कर सकता है कितना, दो, ठीक है। एक है भाई मेरे ए और एक है भाई मेरे बी, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, ये तो है एक घंटे में, यहाँ घंटा है तो एच बना ली, कोई प्रॉब्लम। एक घंटे में कितना भर सकता है, पाँच लीटर, ठीक है। और ये एक घंटे में है कितना खाली कर सकता है, दो, मतलब टोटल दो घंटे में, ठीक है, कितना भरा जाएगा, पाँच भर रहा था, दो खाली हो रहा तो कितना भरा जाएगा, केवल तीन भरा जाएगा। इसको माइनस कर लेते हैं, इसमें से पता चल जाएगा, ठीक है। इसका मतलब हमें पता चला कि दो घंटे में मेरे भाई भर सकता है कितना, तीन लीटर। इसको लीटर मान लीजिए, तीन लीटर, तीस लीटर हमको भरना है, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ से ऐसा मत करना कि भाई तीस का डिवाइड दे दिया, तीस में दस बार गया, दस का गुणा कर दिया, बीस घंटा आंसर आ गया, जो कि निहायत ही गलत आंसर होगा, ठीक है। आपको ध्यान रखना है कि हमको सबसे पहले क्या काम करना है। ये बारीकी सी चीज़ मैं आपको समझा रहा हूँ, इसमें और कंफ्यूजन आ जाएगी बच्चों को। देखिए ध्यान से, यहाँ से क्या होगा कि हमने क्या किया, पाँच को इसमें से माइनस कर लिया, पाँच को कर लिया माइनस, और जब हमने भाई पाँच को माइनस किया तो हमको पता लगा कि भैया पाँच को कर दिया माइनस तो बचा कितना, यहाँ से पाँच माइनस करके मैं आपको बताता हूँ बचा कितना, यहाँ पे पच्चीस, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, तीन लीटर भरा जा रहा है कितने में, दो घंटे में, तो पच्चीस लीटर कितने घंटे में भरा जाएगा, आप कंफ्यूज हो जाओगे।
ठीक है, तीन लीटर भरा जा रहा है दो घंटे में, तो यहाँ से आपको दो घंटे का ही निकाल देना है पहले, या क्योंकि यहाँ से कंफ्यूजन आ जाएगी, एक घंटे का आप नहीं निकाल पाओगे। तब आपको क्या करना है, ध्यान से समझिएगा, बहुत ही बारीकी से आपको समझना है। आपको देखना है कि ये जो है दो घंटे में भरा कितना जा रहा है, तीन केवल, कितना भरा जा रहा है, तीन। तो हम दो घंटे पीछे चले जाएंगे, ठीक है, दो घंटे में कितना भरा जा रहा है, तीन, तो हम तीन यहाँ से क्या कर देंगे, हम निकाल देंगे, ठीक है, क्योंकि वहाँ छः नहीं भरा जा रहा था, दो घंटे में भरा जा रहा है तीन, तो हमने भाई यहाँ से निकाल दिया तीन भरा, तीन हमने यहाँ से निकाल दिया, बचा कितना यहाँ पे सत्ताईस। अब आप ये कहोगे कि सर ये क्यों नहीं निकाला, जब हमने इसको निकाला तो पच्चीस बचा, अब ये नेक्स्ट घंटे में पाँच तो भर देगा, पाँच भर देगा, इसका मतलब ये आप मल्टीप्लाई करके नहीं देख पाते उसको, क्योंकि यहाँ प्रॉब्लम क्या आती है, यहाँ पे पच्चीस, पच्चीस लीटर भरा जा रहा है, कितने घंटे ये आप पता नहीं कर पाते। तो आप क्या करोगे, सीधा के सीधा दो घंटे का माइनस कर दोगे इसमें से, क्योंकि दो घंटे में कितना भरा जा रहा है तीन, तीन हम यहाँ से निकाल देंगे, बचा कितना सत्ताईस, ठीक है। अब यहाँ देख लेंगे सत्ताईस से कितना गुना नौ, नौ गुना ना तीन नंबर सत्ताईस, तो नौ का इसमें मल्टीप्लाई किया, डिवाइड दे लीजिए, तीन का डिवाइड दिया नौ बार, नौ तीन सत्ताईस, ठीक है, नौ से गुणा करेंगे कितना अठारह, ठीक है, मतलब अठारह घंटे में सत्ताईस बढ़ जाएगा, अठारह घंटे में मेरे भाई भर गया सत्ताईस, बचा कितना तीन। अब जो तीन बचा है, सत्ताईस भर गया, तीस करना है आपको, कितना बचा तीन, तीन जो बचा वो कौन भरेगा, ए भरेगा, क्योंकि ये तो खाली कर रहा है, तो तीन भरेगा, कौन भरेगा मेरे भाई, ए भरेगा, ये आ जाएगा आपका आंसर। इसलिए ऐसे क्वेश्चन में कंफ्यूज होने की आपको कोई ज़रूरत नहीं है, इसको दोबारा रिपीट करके देख लीजिएगा और आपका बिल्कुल कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। लेकिन नेक्स्ट जो क्वेश्चन आने वाला है वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन क्वेश्चन है, ठीक है, उसको बारीकी से मैं समझाऊंगा या मैप बना के आपको बताऊंगा और टोटल तरीके से किस तरीके से हो रहा है। इसमें दो आंसर बन सकते हैं, उनमें से सही कौन सा है, गलत कौन सा है, ठीक है। तो इसको मैं रफ कर देता हूँ, आपको ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहा होगा कैसे आ रहा है ये, ठीक है। अब देखिए दोस्तों ध्यान से, क्योंकि मैं बहुत ही बारीकी से आपको समझा रहा हूँ कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। <coughs> अब देखिए, <coughs> अगर आप टीचर हैं, वीडियो देख रहे हैं, तो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है आपसे उसको बारीकी से इन क्वेश्चन को भी समझा सकते हैं। देखिए बारीकी से अगर मैं सभी के लिए यहाँ पे मैं बनाता हुआ चलता हूँ, धीरे धीरे एक एक पॉइंट लेता, तो काफ़ी लंबा वीडियो हो जाता। इसीलिए मैंने जो लास्ट का क्वेश्चन डाला हुआ है उसमें एक एक लाइन को मैं बारीकी से आपको समझाने वाला हूँ, ठीक है। अगर आप उसे समझ जाते हैं तो अगर टीचर हैं तो आसानी से बच्चों को समझा भी पाएंगे, और आप अगर स्टूडेंट हैं तो आसानी से समझ भी पाएंगे, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जरूर देखना, इससे आपका काफ़ी कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक है। देखिए दो नल ए और बी किसी टंकी को क्रम से दस और बारह मिनट में भर सकते हैं तथा तीसरा नल सी उसे पंद्रह मिनट में खाली कर सकता है। यदि तीनों को क्रम से एक एक मिनट बाद बारी-बारी से खोल दिया जाए तो टंकी कितने समय में भर जाएगी। यहाँ सबसे ज़्यादा गलती होती है, वो गलती मैं आपके बताने वाला हूँ, ठीक है। देखिए यहाँ से तीन पाइप दे रखे हैं, तीन पाइप में ज़्यादा कंफ्यूजन आती है, ये ध्यान रखेगा सी मेरे भाई, ठीक है। यहाँ से एक तो ये भर सकता है, ये भर सकता है, यहाँ लिख देता हूँ, ये भर सकता है, ये भी मेरे भाई भर सकता है और ये खाली कर सकता है, ठीक है। ये भर सकता है मेरे भाई कितना, दस मिनट में, और ये बारह मिनट में, ये दस में भर सकता है, ये बारह में भर सकता है और ये पंद्रह में खाली कर सकता है, ठीक है। एक क्वेश्चन ऐसा ही मैंने आपको करा जिसमें तीनों भर रहे थे, डिजिट यही थी, देखिए यहाँ पर डिजिट सेम रखी मैंने, खाली करने वाला जोड़ दिया, इससे आंसर अलग आ जाएगा। ध्यान से देखिए, पहले हम समझेंगे ये कितना भर सक, कितना टोटल पानी आ सकता है, कैपेसिटी कितनी है। तो एलसीएम लिया मेरे भाई आगे साठ, यहाँ से हमने पता लगाया कि ए जो है एक मिनट में कितना भर सकता है, छः, ये एक मिनट में कितना डिवाइड देके पता चल जाता है, ठीक है। बारह पंजा साठ, पंद्रह चौका साठ, ठीक है, यहाँ तक बात क्लियर हो जाती है। यहाँ से हमने देखा कि भाई ए है, एक मेरे भाई बी है और एक कौन है, सी है, ठीक है। ये तो बढ़ सकता है एक घंटे, एक मिनट में, मिनट दे रखा है, एक मिनट में कितना, छः, ये बढ़ सकता है नेक्स्ट मिनट एक, नेक्स्ट अगले मिनट में कितना, पाँच, ये नेक्स्ट एक मिनट में खाली कर सकता है कितना, चार। इसका मतलब टोटल तीन मिनट में, टोटल तीन मिनट में कितना पानी भरा जा सकता है। ध्यान से देखिएगा, टोटल तीन मिनट में कितना पानी भरा सकता है, छः और पाँच जुड़ जाएंगे, कितने हो गए ग्यारह, ग्यारह में चार गए, इसको माइनस करेंगे कितना, सात, क्योंकि ये दोनों भर रहे थे तो दोनों भरेंगे, छः और पाँच ग्यारह, ग्यारह में से ये खाली कर देगा नेक्स्ट तीसरे मिनट, जब जाके इसका नंबर दोबारा से आएगा। ध्यान से समझते हैं, बहुत ही बारीकी समझना, A B C, A B C, इसने भरा एक मिनट में, इसने भरा, इसने खाली किया, इसने भरा कितना छः, इसने भरा पाँच, टोटल भर दिया ग्यारह, नेक्स्ट मिनट इसने खाली कर दिया चार, बचा कितना मेरे भाई सात, फिर दोबारा से एक का नंबर आ जाएगा, बार बार पे वही कंडीशन होती रहेगी, ठीक है। अब देखिए मेरे भाई ध्यान से, बच्चों की सबसे बड़ी गलती, पहले मैं वो बताऊंगा गलती कहाँ होती है, ठीक है। क्या करेंगे, भाग देने लग जाएंगे, साठ में भाग दे दी भाई, किसका, सात का, सत्तू अट्टू छप्पन, ठीक है, ऐसे करेंगे, बचा कितना मेरे भाई चार, गुणा कर देंगे, आठ तिया हो गया चौबीस, चौबीस मिनट छप्पन बढ़ जाएगा, बचेगा कितना चार, चार बचेगा, किसका नंबर आएगा ए का, नीचे दे देंगे डिवाइड, इसको काट लेंगे दो, दो बट्टा तीन, और आंसर देंगे भाई ये चौबीस से दो बट्टा तीन आ गया, ऑप्शन भी दे रखा है, सही हो गया, लेकिन सही नहीं है, निहायत ही गलत है।
सही नहीं है, यहाँ गलत है। क्यों गलत है उसका रीजन मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ, ठीक है। देखिए इसको बाकायदा एक एक लाइन के जरिए मैं आपको समझाऊंगा। क्वेश्चन यहाँ से आप स्क्रीन से हट जाएगा, ठीक है, क्योंकि मुझे समझाना है। अब इसको ध्यान से आपने समझ लिया तो मैं बता रहा हूँ जितने भी मैंने क्वेश्चन कराए हैं उनमें अगर कोई डाउट है तो सभी डाउट आपके इस वाले कॉन्सेप्ट से क्लियर हो जाएंगे। देखिएगा ध्यान से, तीन मिनट में सात भर सकता है, तीन मिनट में सात भर सकता है। भरना कितना मेरे भाई? साठ। तीन मिनट में फिर सात भर दिया, फिर तीन मिनट में फिर सात भर दिया, फिर तीन मिनट में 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 सात भर दिया, ठीक है, फिर तीन मिनट में सात भर दिया, फिर तीन मिनट में सात भर दिया। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ हो गए, ज़्यादा हो गए, एक को हटा देते हैं क्योंकि ज़्यादा बढ़ जाएगा। सत्तर अट्ठू छप्पन, सात नौ तिरसठ हो जाएगा। आपको साठ से कम लेना है। सात दूनी चौदह, सात इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पंजे पैंतीस, सात छः बयालीस, सॉरी सात एक मतलब सात दूनी चौदह, सात इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस, सात पंजे पैंतीस, सात छः बयालीस, सत्तर सत्तर उनसठ, सत्तर अट्ठू छप्पन। कितना भर गया मेरे भाई? छप्पन भर गया। कितने में? तीन अट्ठा चौबीस में। यहाँ भी भाई कंडीशन सही हो रही है, लेकिन आंसर गलत क्यों आ रहा था? सबसे बड़ी बात, आंसर गलत क्यों आ रहा था? अब थोड़ा सा हम इसको समझ लेते हैं, कैसे समझेंगे वो ध्यान से देखिएगा। देखिए मैंने केवल कंडीशन यहाँ तक ली, यहाँ तक मैंने ली तो मुझे पता पता चला कि भाई 21 मिनट में कितना भर गया, उनचास भर गया। और यहाँ तक तीन तीन का काम खत्म हो गया। अगर मैं इसको ना लेता, केवल यहाँ तक लेता तो मैं क्या करता? मुझे पता लगा मेरे भाई कि 21 मिनट में उनचास भर गया, नंबर किसका आ गया दोबारा से एक का, क्योंकि तीनों को मैंने एक एक साथ लिया, ठीक है। यहां से नेक्स्ट एक मिनट में ए कितना भर देगा, छह भर देगा, ठीक है। नेक्स्ट एक मिनट में बी कितना भर देगा, पांच भर देगा। और हमें यहां से पता चला भैया कि भैया तेईस मिनट में टंकी भर गई कितनी, टोटल साठ, ग्यारह और उनचास साठ हो गया। लेकिन आंसर वहां क्यों गलत आ रहा था? इसी वजह से आ रहा था। क्यों आ रहा था ध्यान से देखिए। अगर देखें हम इसको थोड़ा सा आगे बढ़ाएं, इसको मैं बाद में आपको लिख दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ध्यान से देखिए। नेक्स्ट एक मिनट में ये खाली कितनी कर देगा, चार, चार खाली कर देगा। मतलब साठ भरने के बाद फिर से टंकी खाली हो जाएगी, मतलब भरी नहीं रहेगी। फिर ए का नंबर आएगा, फिर टंकी के ऊपर पानी तो नहीं तैरता रहेगा। इसका मतलब आपको इस तरीके से कंडीशन बनानी है, अगर आपको डाउट आ जाए तो कम लेना है, ठीक है। ऐसा मत करना कि छः और पाँच ग्यारह, देखो कर सकते हो आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है वैसे, ठीक है। छः और पाँच कितना कर दिया, ग्यारह। डायरेक्टली देखो इतना मैप ना बनाना पड़े, थोड़ा समझ लेते हैं। ग्यारह कम कर दिया लेकिन उनचास बचा, उनचास भर गई कितने में मेरे भाई, यहाँ से ध्यान से देखना क्योंकि ये तो खाली कर रहा था, कितने में भर गई भाई, इक्कीस मिनट में उनचास भर गई। ऐसे आपको करना है। फिर बाईसवां मिनट आया, छः भर दिया, ठीक है। ध्यान से देखिएगा कि 21 मिनट में मेरे भाई खाली करने वाले को नहीं घटाते कभी, क्योंकि वो तो खाली कर ही रहा है, हमको भरने भरने वालों से निकालना है ना। तो यहाँ से देखिए 21 मिनट में उनचास भर दिया, फिर एक मिनट में छः इसने भर दिया, फिर एक मिनट में छः पाँच इसने भर दिया, मतलब तेईस मिनट में आपकी टंकी भर गई साठ। अब तीसरे नल की जरूरत क्या है खाली करने की, आपसे यही पूछा है ना कि टंकी कितने समय में भर जाएगी। <coughs> सॉरी, तो इसका मतलब है आपसे यही पूछा जाता है कि टंकी जब भर जाती है तो पाइप को बंद कर दिया जाता है, खोलने वाले जो निकालने वाला पाइप है उसको भी बंद कर दिया जाएगा, फिर पानी वो निकाल देगा, फिर दोबारा से प्रोसेसिंग हो जाएगी। फिर इसका मतलब आंसर ऊपर तो पानी नहीं तैरेगा टंकी के, इसका मतलब तेईस घंटे तेईस मिनट में साठ आपकी टंकी भर जाएगी, आंसर आ जाएगा आपका तेईस। आप आंसर ऐसे सही मत कर देना कि चौबीस सही दो बट्टा पाँच आपका तीन आपका आंसर है, ये आपका गलत हो जाएगा, इसलिए ध्यान रखना और बारीकी से क्वेश्चन को करने की कोशिश करना। ये फुल कॉन्सेप्ट है। अगर किसी क्वेश्चन में डाउट है इससे पहले वाले जो आपने देखे हैं तो इस पैटर्न के जरिए आप उसको करके देख सकते हैं, आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। और इसी तरीके से किसी बच्चे को नहीं, देखिए सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम मुझे भी आती है इसको समझाने में, मैं कोचिंग्स में पढ़ाता हूँ तो बच्चों को सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है कि सर इस तरीके से क्यों हो रहा है, क्यों ये चौबीस से दो बट्टा तीन आंसर सही नहीं हो रहा, यही क्यों सही हो रहा है। मैं इस तरीके से मैं बना के समझा देता हूँ तो कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है। अगर बच्चों के समझ में नहीं आता, आता नहीं है, ये काफ़ी एक दो बार बच्चों को समझ में नहीं आता है, इस वजह से इस पैटर्न से मैं आपको समझाता हूँ। और इसी तरीके से आप समझाइएगा अगर आप टीचर हैं तो, जिससे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए, बच्चों को पता चल जाए ऐसा क्यों हो रहा है। तो दोस्तों वीडियो कंप्लीट हो चुका है, स्क्रीन से यहाँ क्वेश्चन हट चुका होगा, आपने पहले इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, पहले जो यहाँ पे स्क्रीन पर दिखाई दे रहा था तभी, ठीक है। प्लस दोस्तों आपसे मैं कहना चाहूँगा, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा मेरा ये कॉन्सेप्ट आपको कैसा लगा इस तरीके से कि आपका क्वेश्चन कभी गलत ना हो। ये मत सोचिएगा इतना लेंथ ही, ये समझाने के लिए लेंथ ही है, लेकिन आपको एक बार समझ में आ गया तो बहुत ही ज़्यादा निहायती सिंपल है, ठीक है। तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया था। कमेंट जरूर कीजिएगा, मुझे बताइएगा आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा। और वीडियो देखते समय प्लीज़ दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है लाइक कर दीजिएगा। और प्लस अगर आप हमारे चैनल से नए जुड़े हैं, आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। And thank you for watching my video.